जी, बीते 24 घंटे की बात करें तो हल्के से मध्यम बारिश डिस्ट्रिक्ट सोलन, सिरमौर और कांगड़ा में रिपोर्ट रिपोर्ट की गई है। अमाउंट वाइज बात करें तो कसौली में 40 एमएम के आसपास रिकॉर्ड की गई थी, पांवटा साहिब में 20 एमएम, नाहन में 13 एमएम, धर्मशाला में 10 एमएम के आसपास बारिश रिकॉर्ड की गई है। और मतलब इसमें ऐसा कि डिस्ट्रिक्ट वाइज भी मतलब एक दो स्थानों में ही बारिश रिपोर्ट की गई हल्की। और जो हमारे क्षेत्र हैं, अगर सोलन की बात करें जो एडजॉइनिंग शिमला है तो यहाँ और जो मंडी है वहाँ पे बारिश मतलब पिछले चौबीस घंटे में रिकॉर्ड नहीं की गई है। और आज भी देखिए ग्यारह तारीख को संभावना ये है कि आज भी जो हमारे प्लेन के क्षेत्र हैं और मध्यवर्ती क्षेत्र हैं, यहाँ पे एक दो स्थानों में ही बारिश होने की संभावना है। हालाँकि आज लेट नाइट से एक्टिविटी थोड़ी पिकअप करेगी और कल बारह तारीख और फिर तेरह तारीख को संभावना है कि प्रदेश के जो हमारे प्लेन के क्षेत्र हैं और जो मध्यवर्ती क्षेत्र हैं, यहाँ पे अधिकांश स्थानों में बारिश होने की संभावना है, लाइट टू मॉडरेट। और संभावना ये भी है कि जो हमारे डिस्ट्रिक्ट हैं, चंबा, कांगड़ा है, ऊना, बिलासपुर और सोलन, सिरमौर है, यहाँ पे एक दो स्थानों में बारह और तेरह तारीख को भारी बारिश भी हो सकती है और इसके चलते बारह और तेरह तारीख को हैवी रेनफॉल का अलर्ट जारी किया हुआ है। फिर देखिए चौदह तारीख से वेदर में थोड़ी कमी आएगी और फिर चौदह पंद्रह तारीख को केवल जो हमारे जो मध्यवर्ती क्षेत्र हैं यहाँ पे एक दो स्थानों में बारिश होने की संभावना बनी रहेगी।
सर, वहीं पर बात की जाए जिस तरह से राजधानी शिमला में कम बारिश हुई है और प्रदेश के अन्य क्षेत्रों में भी, तो इस सीज़न की बात की जाए मानसून के सीज़न की, तो यहाँ पर बारिश कम हुई है, सामान्य या किस तरह का ट्रेंड रहा है?
जी, पहले अगर सीज़न की बात करें जून एक से लेके अभी तक जुलाई में एज ऑन डेट, तो पूरे प्रदेश में सामान्य से 25 परसेंट बारिश कम हुई है। केवल तीन डिस्ट्रिक्ट हैं हमारे, शिमला, कांगड़ा और मंडी, जहाँ पे सीज़न में अभी सामान्य बारिश रिपोर्ट की गई है। और अगर मंथ वाइज बात करें तो देखिए मंथ वाइज जुलाई में सामान्य से अराउंड 20 परसेंट अधिक बारिश रिपोर्ट की गई है। इसमें केवल तीन डिस्ट्रिक्ट हैं हमारे, सिरमौर, ऊना और लाहौल स्पीति, जहाँ सामान्य से कम बारिश रिकॉर्ड की गई। शेष जो जो डिस्ट्रिक्ट हैं उनमें जुलाई माह में सामान्य सामान्य से अधिक बारिश रिपोर्ट की गई है। जैसे बात करें अगर मंडी में तो वहाँ पे जुलाई माह में सामान्य से 80 परसेंट अधिक बारिश रिपोर्ट की गई है अभी अभी तक जुलाई में। शिमला में भी 60 परसेंट के आसपास अधिक बारिश रिपोर्ट की गई जुलाई माह में। बट ओवरऑल अगर मानसून सीजन की बात करें तो प्रदेश में डेफिनेटली वो अभी सामान्य से कम चल रहा है।
सर, वहीं पर जिस तरह से मानसून की बात की जाए, मानसून बीच बीच में यहाँ पर कमज़ोर पड़ रहा है और आने वाले दिनों में मानसून किस तरह से रहेगा, सामान्य रहेगा या सामान्य से कम बारिश होने की यहाँ पर?
देखिए अभी जो मेन एक्टिविटीज़ मैंने जैसे कहा कि आज इवनिंग या लेट नाइट से थोड़ी एक्टिविटी पिकअप करेगा प्रदेश में और इसके चलते जो हमारे डिस्ट्रिक्ट हैं स्पेशली कांगड़ा है, ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर, सिरमौर, सोलन और जो शिमला का एरिया है एडजॉइनिंग जो सोलन के, तो इन्हीं इन्हीं क्षेत्रों में बारिश होने की संभावना है। और फिर कल बारह और तेरह तारीख को मेजर एक्टिविटी रहेगा प्रदेश में, जिसमें संभावना ये है कि प्रदेश के बहुत से स्थानों में हल्के से मध्यम बारिश दर्ज होने की संभावना है। फिर चौदह तारीख से फिर से वेदर में थोड़ी सी कमी आएगी और फिर उसमें केवल जो मध्यवर्ती क्षेत्र है वहाँ पे बीच बीच में एक दो तीन स्थानों में बारिश होती रहेगी।
आगामी चार से पाँच दिनों में।
वहीं पर सर विजिबिलिटी की बात की जाए विजिबिलिटी पे भी इसका असर देखने को मिलेगा।
देखिए हाँ जैसे थोड़ी एक्टिविटी जो है हमारा जो मॉइस्चर फीडिंग थोड़ा बढ़ेगा हमारा, जैसे आज लेट नाइट है कल अर्ली मॉर्निंग से तो इसके चलते जो हमारे डिस्ट्रिक्ट स्पेशली शिमला है, सिरमौर है, सोलन तो यहाँ पे लो लेवल क्लाउड्स होने की वजह से जो आपकी विजिबिलिटी है वो काफ़ी कम रह सकती है इसी दौरान।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें।